ऑल राइट फ्यूचर ग्रेजुएट्स, और आज हम बात करने वाले हैं step by step form filling for CUET 2024 UG। तो ये फॉर्म आउट है, आपको सभी को पता है, और इसकी लास्ट डेट है 26 मार्च। तो आप फॉर्म गलत मत भरिएगा, इसलिए मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक बने रहिए, क्योंकि बहुत सारी छोटी-छोटी क्वेरीज हैं स्टूडेंट्स की जो हम इस पूरे फॉर्म फिलिंग प्रोसेस में आपको बताएंगे। उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेरी जो बच्चों की आती है वो होती है कि कैसे यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी है, कैसे सब्जेक्ट सेलेक्ट करने हैं, और क्वेरीज जो बच्चों की आती हैं उसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वेरी होती है ABCID कैसे भरना है, कैटेगरी का क्या रिजर्वेशन है। तो इन सारे पहलुओं पे आज हम बात करेंगे। इस वीडियो के एंड तक मैं कोशिश करूंगी इन सारे सवालों के आपको जवाब दूं। तो चलिए आइए देखते हैं कि कैसे CUET 2024 UG का फॉर्म आपको भरना है और क्या-क्या चीज़ों की रिक्वायरमेंट है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, अगर ये फॉर्म आप भरने के लिए बैठे हैं तो कुछ चीज़ें अपने डेस्कटॉप पे, लैपटॉप पे, मोबाइल पे, जिस पे भी आप फॉर्म भर रहे हैं उस पे सेव कर लीजिए। सबसे पहला है आपकी एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, जिसकी रिक्वायरमेंट रहेगी 20 KB से 200 KB तक की, एंड आपकी एक सिग्नेचर। सो एक वाइट पेपर पे आप साइन करके उसको क्लिक कर लीजिए और 4 KB से 30 KB के बीच में ये फाइल होनी चाहिए। दो, आपको अपनी मार्कशीट, अपने आधार कार्ड को अभी अपलोड नहीं करना है, लेकिन अपनी क्लास टेंथ की मार्कशीट और क्लास ट्वेल्थ की मार्कशीट, और अगर अभी आप क्लास ट्वेल्थ अपीयरिंग है तो क्लास ट्वेल्थ का एडमिट कार्ड प्लस अपने आधार कार्ड की कॉपी आप लेकर साथ में बैठें, क्योंकि इसके क्रेडेंशियल्स आपको इस फॉर्म में डालने होंगे। सो आइए चलिए सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट देखते हैं कि क्या वेबसाइट है जिस पे आपको लॉगिन करना है, क्योंकि इस बार CUET ने अपनी वेबसाइट चेंज कर दी है। तो इस बार की ऑफिशियल वेबसाइट है exams dot N T A dot A C dot in, और जब आप इस पर क्लिक करेंगे और CUET के पेज पे आएंगे तो ये पेज आपका खुल के आ जाएगा। इस पेज में बहुत सारी और भी इंफॉर्मेशन है और मैं टाइम टू टाइम आपको बताती आ रही हूँ। एनीवे आपको यहाँ तो जब आप जाएंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि क्लिक फॉर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे आप क्लिक करिए रजिस्ट्रेशन के लिए और आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे CUET की वेबसाइट पे। अगर आप डायरेक्ट लॉगिन करना चाहते हैं तो आप C U E T U G dot N T A online dot in इस पे से डायरेक्टली भी इस वेबसाइट को खोल सकते हैं। आइए देखिए, अगर आप पहली बार इस वेबसाइट को खोल रहे हैं और आप अभी पहली बार आए हैं फॉर्म भरने के लिए, तो आपका सबसे पहला स्टेप होगा रजिस्ट्रेशन करना। रजिस्ट्रेशन करने के लिए यहाँ पे न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हियर का जो ऑप्शन आ रहा है आप उस पर क्लिक करिए और कुछ बेसिक डिटेल्स आपको डालनी होंगी। वो बेसिक डिटेल्स क्या है वो मैं आपको बता दूं। इससे पहले मैं अभी सभी मेरे स्टूडेंट्स को ये ज़रूर अर्ज करूंगी कि यू इसकी जो वेबसाइट पे बुलेटिन दिया है UG 2024 CUET admission की बुलेटिन, जिसमें सारी इंफॉर्मेशन है, आप ये ज़रूर डाउनलोड करके इसे पढ़ लें ताकि आपके पास most of the doubts clear हो। बाकी हमारे भी बहुत सारे वीडियोस हैं आपकी हेल्प के लिए। So when you will reach on this website, सबसे अच्छी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ जो सबसे क्लियरली फर्स्ट दिखेगी वो ये है कि आपको फीस क्या पे करनी है। थोड़ा सा फीस का हाईलाइट मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप जनरल कैटेगरी कैंडिडेट हैं तो आपकी मिनिमम फीस होगी वन थाउजेंड रुपीज़, जो कि आपके थ्री सब्जेक्ट्स के लिए वैलिड होगी।
और हर सब्जेक्ट जो आप बढ़ाएंगे उसके लिए आपको additional four hundred rupees each subject देने होंगे। मैं पहले भी अपने वीडियोस में आपको बता चुकी हूँ कि मैक्सिमम इस बार आप सिक्स सब्जेक्ट्स को ही अप्लाई कर सकते हैं। तो मिनिमम थ्री और मैक्सिमम सिक्स सब्जेक्ट्स हैं, यानी अगर आप मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ देंगे या फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ देंगे या एटीन हंड्रेड रुपीज़ देंगे या मैक्सिमम ट्वेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ देंगे being a general category candidate. अगर आप S C, S T, O B C या किसी या पी डब्ल्यू या थर्ड जेंडर से हैं तो आपकी मिनिमम फीस एट हंड्रेड होगी और हर एडिशनल सब्जेक्ट के लिए आपको थ्री फिफ्टी रुपीज़ पे करने होंगे। तो ये फीस की इन्फॉर्मेशन है जो at the time of payment आपको चाहिए होगी और पेमेंट केवल ऑनलाइन मोड से है। इसमें आप कोई भी ऑनलाइन मोड यूज़ कर सकते हैं, आप अपने क्रेडिट डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से और यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हैं। सो आइए देखें, जब हम नीचे जाएंगे यहाँ पर कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपके लिए दी गई है, कैसे आपको पासवर्ड सेट करना है। यहाँ पे आने के बाद क्लिक here to proceed करिए। जब आप ये करेंगे then you, उससे पहले आप यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस एक्सेप्ट करिए। Once you will term accept terms and condition, click here to proceed करिए, तो आपके सामने ये पेज खुल के आ जाएगा जो आपका फर्स्ट स्टेप होगा towards form filling of CUET 2024। यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए हैं आपको I card के, आप कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। सबसे इजी ऑप्शन आधार कार्ड है। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं हो आप डिजी लॉकर का अकाउंट आईडी भी यूज़ कर सकते हैं, एबीसी आईडी यूज़ कर सकते हैं, आप पैन कार्ड यूज़ कर सकते हैं, या जो भी आपके पास इन छः ऑप्शन में से सातों ऑप्शन में से I card है आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो मैं कोई भी एक ऑप्शन टिक चूज़ करूंगी और जो भी ऑप्शन मैं यूज़ करूंगी वो मुझे यहाँ पे फिल करके एक ओटीपी। ऑल राइट, जब आप अपना I card की डिटेल्स जाके प्रोसीड टू क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे इस तरह का फॉर्म आपके सामने खुल के आ गया है। इस फॉर्म में बड़ी बेसिक डिटेल्स डालनी है, पर याद रखिएगा ये सारी डिटेल आपकी क्लास टेंथ की मार्कशीट या जो भी आपने I card अभी डाला है उससे एग्जैक्ट मैच करनी चाहिए। तो सब बहुत ही बेसिक डिटेल्स है, आपको अपना नाम डालना है, फादर्स नेम, मदर्स नेम, और आप देखिए यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है क्लास टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही इन्हें डालिए। Date of birth, gender, nationality, identity type, यानी आपको एक और कोई भी आइडेंटिटी चूज करनी पड़ेगी, एंड आइडेंटिफिकेशन नंबर। सो आप आधार कार्ड चूज कर सकते हैं, पैन कार्ड चूज कर सकते हैं, अपना पासपोर्ट चूज कर सकते हैं, या जो भी I card आपको यहाँ पे डालना है वो डाल के आइडेंटिफिकेशन नंबर डालिए। बहुत सारे बच्चे हमसे ये भी सवाल पूछ रहे हैं कि प्रीमाइस नंबर क्या है। Premise number is your house number या फ्लैट नंबर, आपके एड्रेस का जो हिस्सा है वो आप यहाँ डालेंगे। Locality, sub locality, country, state, district, pin code, email address. देखिए याद रखिएगा आपके पास एक वैलिड ईमेल एड्रेस होना बहुत ज़रूरी है। तो अभी मेरे जिन स्टूडेंट्स के पास कोई भी ईमेल आईडी नहीं है तो आप एक फ्रेश ईमेल आईडी बनाइए, उसका पासवर्ड याद रखिए और वो ईमेल आईडी यहाँ दीजिए, ताकि जितना भी यूजीसी का नोटिफिकेशन है या जितना भी सीयूईटी रिलेटेड नोटिफिकेशन है आपके पास टाइमली आए। मोस्ट ऑफ द ओटीपीज जब आप फॉर्म भरेंगे वो भी आपकी ईमेल आईडी पे आएगी, तो एक वैलिड ईमेल आईडी ज़रूर बना लीजिएगा। ईमेल आईडी डालने के बाद आप अपना कंट्री कोड सिलेक्ट करेंगे। In case of India it will be plus nine one. अपना फ़ोन नंबर डालेंगे, कंफर्म करेंगे मोबाइल नंबर। एक ऑल्टरनेट नंबर भी आपको यहाँ देना है, तो आप अपने नंबर के साथ साथ अपने either of your parents, your guardian, अपने सिबलिंग, किसी एक का ऐसा मोबाइल नंबर दीजिएगा जिसकी एक्सेसिबिलिटी आपके पास हो, ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो आपसे मिस ना हो। ये सारी डिटेल्स डालकर आप नीचे जाएंगे तो देखिए आपके परमानेंट एड्रेस का भी ऑप्शन आ रहा है। अगर आप जहां रहते हैं वही आपका परमानेंट एड्रेस है तो सेम एज प्रेजेंट एड्रेस आप क्लिक करेंगे। अगर आपको एक कोई दूसरा एड्रेस डालना हो तो आप वो सारे एड्रेस की डिटेल्स डालकर यहाँ पर नीचे एक पासवर्ड क्रिएशन के पॉइंट पे आ जाएंगे। पासवर्ड आपको इस तरह से सेट करना है कि एक कैपिटल लेटर हो और कुछ स्मॉल लेटर्स हो and a combination of numbers and one special characteristic. तो कुछ स्मॉल लेटर, एक कैपिटल लेटर या ज़्यादा कैपिटल लेटर, तो स्मॉल और कैपिटल लेटर का कॉम्बिनेशन, नंबर का कॉम्बिनेशन और कोई भी एक स्पेशल लेटर बना सकते हैं। For example you can make your password as C U E T, जिसमें सी कैपिटल रखिए, at the rate one two three, या जो भी आपकी इच्छा हो, जो भी आपको ईजिली याद रहे। याद रखिएगा बहुत सारे बच्चे पासवर्ड भूल जाते हैं, तो एक डायरी पेन लेकर साथ में बैठिए जिस पे आप ये सारी डिटेल्स नोट करते चलें। Once you will create a password, you will also have to select a security question, ताकि आप कभी पासवर्ड भूल जाएं तो वो सिक्योरिटी क्वेश्चन के थ्रू आपको वो पासवर्ड रिट्रीव करने में आसानी हो। बहुत सारे सिक्योरिटी क्वेश्चन हैं, आप कोई भी सिक्योरिटी क्वेश्चन चूज कर सकते हैं। What is your birth city, you can choose this and you can put your answer. जब ये सारी चीज़ें आप भर लेंगे, नीचे आपको एक कैप्चा कोड दिया है, आप वो फिल करेंगे और इस फॉर्म को सबमिट कर देंगे। जब इस फॉर्म को सबमिट करेंगे तो आपकी विंडो, जो नेक्स्ट विंडो आएगी, so once you have click submitted, आप इस विंडो पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। आप याद रखिएगा जब आप उस फॉर्म को सबमिट करेंगे तो एक 12 डिजिट का CUET ID, registration ID आपके ईमेल पे आएगा। आप वापस जाइए अपने ईमेल पे और देखिए आपके पास 12 डिजिट एक न्यूमेरिकल, अ, नंबर आया है 12 डिजिट का, जो कि आपका, अ, CUET रजिस्ट्रेशन आईडी है। याद रखिएगा आप जितना भी रिजल्ट्स चेक करेंगे, फॉर्म फिल करेंगे, उन सब जगहों पे केवल और केवल ये रजिस्ट्रेशन आईडी यूज होना है। तो आप इस रजिस्ट्रेशन आईडी को भी कहीं सेव रख लीजिएगा और अपना पासवर्ड जरूर याद रखिएगा। एनीवे, जब आपका रजिस्ट्रेशन आईडी आएगा आप वापस यूजीसी की वेबसाइट पे आएंगे और इस बार आप न्यू कैंडिडेट नहीं है, यू आर ऑलरेडी रजिस्टर्ड। तो आप इस साइड ऑफ द एप्लीकेशन पे आएंगे जहां पे आपको लॉग इन करना है। लॉग इन करने के लिए आपको अपना 12 डिजिट एप्लीकेशन नंबर डालना होगा, जो पासवर्ड आपने सेट किया है वो डालना होगा और नीचे कैप्चा कोड जो दिया है वो जब आप फिल करेंगे तो आप देखेंगे कि आप एक्चुअल फॉर्म की तरफ आ गए हैं। तो ये मैं आपको करके दिखा रही हूँ यहाँ पर। So when I click log in you will be redirected to the main form. और ये है आपका UGC 2024 CUET का मेन फॉर्म। तो देखिए ऐसा दिखेगा आपका मेन फॉर्म, जहाँ पे ये लिखा होगा कि आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया है। यानी अब आपको दो स्टेप्स ज़रूर करने हैं। पहला स्टेप आपको Application Form भरना है और दूसरा स्टेप आपको फी पेमेंट करना है। तो चलिए आइए देखते हैं कि Application Form कैसे भरेंगे। यहाँ पे क्लिक करिए on your left hand side application पे आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि बहुत सारी चीज़ें आपसे मांगी गई हैं। It is around six pages of form. पहला पेज है आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स का। आप जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप कॉन्टैक्ट डिटेल पे आ जाएंगे। आपको अपना प्रीमाइस नंबर ऑलरेडी प्रीफेड दिखेगा, क्योंकि याद करिए आपने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे अपना एड्रेस ऑलरेडी डाल दिया था। तो ये एड्रेस आपका ऑलरेडी यहाँ पे भरा हुआ आपको मिलेगा। आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, परमानेंट एड्रेस आपका भरना है, भरा हुआ दिखेगा। आपको टिक करना है I agree पे, सेव एंड नेक्स्ट का बटन दबा देना है। जब आप ये करेंगे तो आप second lap of the form पे आ जाएंगे, जिसमें आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स डालनी है। नाउ जब आप यहाँ पे आएंगे तो आप देखेंगे कि ऑलरेडी आपको कुछ डिटेल्स यहाँ पे भी ऑलरेडी फिल दिख रही होंगी, क्योंकि ये डिटेल्स आपके आधार कार्ड से रिट्रीव कर ली गई हैं या आपके रजिस्ट्रेशन के टाइम पे जब आपने फिल करी थी तो ये डिटेल्स ऑलरेडी वहाँ पे पहुँच गई थी। तो कुछ डिटेल्स आपकी ऑलरेडी यहाँ पे फिल हैं। जो सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन स्टूडेंट्स को है वो कंफ्यूजन है A B C I D का। बहुत सारे बच्चे हमसे पूछ चुके हैं A B C I D क्या है, तो इसके लिए आप मेरा बनाया हुआ वीडियो रेफर कर सकते हैं हमारे प्रेप गुरु के चैनल पे। मैंने डिटेल में बात करी है A B C I D क्या है और कैसे जनरेट करना है। A B C I D है आपका academic bank of credits I D, जो कि डिजी लॉकर पे जाके आपको बनाना होगा। फिलहाल ये कंपलसरी नहीं है, ये अगर आप नहीं भी डालेंगे तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। पर मैं स्टूडेंट से रिक्वेस्ट करूंगी कि बेहतर होगा कि डिजी लॉकर पे अपना साइन अप करके A B C I D ज़रूर क्रिएट करें और रेफ़र करें मेरे प्रीवियस वीडियो को इसकी पूरी डिटेल में जानकारी के लिए कि A B C I D कैसे बनाना है। आप अपना A B C I D enter करेंगे, आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपका नाम, नेशनैलिटी, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी यहाँ पे फिल होके आ रही हैं। आपको अपनी कैटेगरी सिलेक्ट करनी है, तो जो भी आप रिजर्वेशन डालना चाहते हैं, जो भी रिजर्वेशन आपके पास एप्लीकेबल है वो आप डालिएगा। यहाँ पे भी एक छोटी सी बात बता दूं, बच्चों को ओबीसी रिजर्वेशन के लिए बहुत कंफ्यूजन है। अगर आप ओबीसी एनसीएल है यानी नेशनल कैंडिडेट लिस्ट में है, यानी नेशनल सेंट्रल गवर्नमेंट से आपको ओबीसी सर्टिफाइड सर्टिफिकेशन मिला हुआ है, तो ही आप ओबीसी कैटेगरी क्लेम कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपके पास स्टेट रिजर्वेशन है ओबीसी का तो आप जनरल कैटेगरी ही फिल करेंगे। तो OBC is only for the national list, not for the state list. तो जो भी आपकी कैटेगरी है आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। आप अपने पेरेंट्स का एजुकेशन क्रेडेंशियल्स डालेंगे, आपके फादर पोस्ट ग्रेजुएट थे, ग्रेजुएट थे, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो जो भी आपका एप्लीकेबल ऑप्शन है आप यहाँ डालेंगे। फादर के एप्ली ऑक्यूपेशन आपको यहाँ डालेंगे। In case your parents, your father is deceased, is no more, या आप नहीं डालना चाहते हैं तो नॉट एप्लीकेबल का भी ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, तो आप नॉट एप्लीकेबल भी चूज कर सकते हैं। uh, इसके बाद मद-, सिमिलरली मदर के लिए भी आप उनके एजुकेशन qualifications डालिए, उनका क्या ऑक्यूपेशन है डालिए, आपकी इनकम का क्या ब्रैकेट है, फैमिली इनकम का क्या ब्रैकेट है वो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास कोई ट्विन है, आपका कोई ट्विन सिबलिंग है, ब्रदर सिस्टर जो आपके साथ इस, इसमें अप्लाई कर रहा है, तो आप यस करेंगे यहाँ पे, else you can select no. If you are a diabetic, अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप यहाँ पे अपना option yes and yes select करेंगे, else you will select no. इसके बाद आपका प्लेस ऑफ रेजिडेंस, आप शहर में रहते हैं या आप विलेज लेवल पे रहते हैं, आप अर्बन हैं या रूरल हैं, ये चीज़ आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी है। आपका जो भी एप्लीकेबल ऑप्शन हो आप सिलेक्ट करें। मोड ऑफ प्रिपरेशन, आपने कैसे तैयारी करी है, तो most of my Prep Guru students are preparing with us, जो कि आगे के CUET 2024 के लिए अपना रास्ता क्लियर कर रहे हैं, अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, तो वो मेरे बच्चे ऑनलाइन कोचिंग या, अ, का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। मीडियम ऑफ स्टडी, आप हिंदी मीडियम से पढ़े हैं या इंग्लिश मीडियम से पढ़े हैं या कोई रीजनल लैंग्वेज में पढ़े हैं, तो जो भी आपका ऑप्शन है आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। आप I agree का बटन दबाएँगे और सेव करके नेक्स्ट कर देंगे। जब आप ये चीज़ करेंगे तो आप third stage of the form पे आ जाएँगे, जो कि है qualification detail, sorry quota category. Quota category वाले पोर्शन को आप बहुत ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ध्यान से फिल करिएगा, क्योंकि अगर आपके पास कोई रिजर्वेशन कैटेगरी है जिसका आप बेनिफिट लेना चाहते हैं तो दिस इज द पेज जहां पे आपको इसका यूज करना होगा। याद रखिएगा, जो भी आपके पास सर्टिफिकेशन हो ईडब्ल्यूएस का या ओबीसी का, वो वन ईयर से ज़्यादा ओल्ड नहीं होना चाहिए, एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए है, तो ही यहाँ पे एप्लीकेबल होगा। फिलहाल आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है, बट मैं आपको आगे C S A S portal Delhi university B H U जहाँ पे आपको ये लगाना होगा, उसमें आपको ये सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ेगी। तो आइए देखते हैं इस पेज में क्या-क्या ऑप्शंस हैं आपके पास। बिलो पॉवर्टी लाइन है, अगर आप यस एंड नो में से आप ऑप्शन चूज कर सकते हैं। आप, अ, कश्मीरी माइग्रेंट हैं, डिफेंस पर्सनल, अ, है अगर आपके आइदर ऑफ द पेरेंट्स, आप एनसीसी कोटा का फ़ायदा लेना चाहते हैं, स्पोर्ट्स कोटा अगर आपके पास एप्लीकेबल है, आप नेशनल प्लेयर हैं किसी भी स्पोर्ट्स में, तो आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। अगर आप क्लेम करना चाहते हैं यूनिवर्सिटी एम्प्लॉय बेनिफिट, या, या आपके माता या आपके पिता अगर यूनिवर्सिटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के एम्प्लॉय हैं, स्टेट यूनिवर्सिटी के एम्प्लॉय हैं, तो ये बेनिफिट भी आप यहाँ पे क्लेम कर सकते हैं। Once you will fill all these details, again यहाँ पे I agree को टिक करके सेव एंड नेक्स्ट कर लीजिए। जब आप ये चीज़ करेंगे तो आप नेक्स्ट पेज पे आ जाएँगे जहाँ पे आपको अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल्स डालनी है।
Qualification details के लिए याद रखिएगा, अपनी मार्कशीट्स को साथ में रखिएगा। अगर आप टेंथ पास हैं, आप टेंथ पास हैं उसकी मार्कशीट को रखिएगा। अगर आप ट्वेल्थ पास नहीं हैं, अभी ट्वेल्थ अपीयरिंग है, तो ऑप्शन में अपीयरिंग लिख दीजिएगा। सो, फिलहाल देखते हैं टेंथ पास में आपसे रिजल्ट का स्टेटस पूछा गया है, year of passing, qualifying exam, again place of schooling आपने शहर लेवल पे किया है या रूरल लेवल पे किया है, आपको यहाँ पे डालना होगा। Type of school, type of school में आपके पास सभी ऑप्शंस हैं। आप गवर्नमेंट एडेड स्कूल से थे, गवर्नमेंट स्कूल से थे, जवाहर नवोदय विद्यालय से थे, केंद्रीय विद्यालय से थे या प्राइवेट अनएडेड इंस्टीट्यूट जहाँ से भी आपने पढ़ाई की है, आप उसको क्लिक कर सकते हैं और अपना स्कूल चूज कर सकते हैं। क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन कंट्री आप डालिए यहाँ पे। क्वालिफ जिस स्टेट से आपने पढ़ाई करी है, बहुत सारे स्टेट के ऑप्शंस हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, चंडीगढ़, केरला, जहाँ से भी आपने पढ़ाई करी आप उसे यहाँ पे फिल करेंगे। डिस्ट्रिक्ट फिल करेंगे, किस बोर्ड से आपने पढ़ाई की है, C B S E, I S C या कोई रीजनल बोर्ड, तो आप वो यहाँ पे डालेंगे उस इंफॉर्मेशन को। स्कूल का नाम, स्कूल का पिन कोड, आपके पास स्कूल का पिन कोड रेडी नहीं होगा, गूगल पे जाके तुरंत सर्च करके देख लीजिएगा आपके स्कूल का कंप्लीट एड्रेस क्या है और पिन कोड क्या है, क्योंकि एक मैंडेटरी फील्ड है, आप इसको छोड़ नहीं सकते हैं। उसके बाद आपका रोल नंबर, रोल नंबर पे बहुत सारा कंफ्यूजन है स्टूडेंट्स। आपकी मार्कशीट में दो तरीके के नंबर दिए होते हैं, एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया होता है और एक रोल नंबर दिया होता है। यहाँ पे आपसे रोल नंबर मांगा गया है, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं। यूजुअली सीबीएसई और आईएससी बोर्ड की मार्कशीट में कुछ डिजिट स्लैश थ्री डिजिट ऐसे करके आपके left hand side top corner पे रोल नंबर दिया होता है। आपको रोल नंबर डालना है, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं। तो इस बात पे कोई भी कंफ्यूजन मत रखिएगा। आप यहाँ पे रोल नंबर डालेंगे जो कि कुछ स्लैश करके इस तरह का दिखेगा, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, आप रोल नंबर अपना प्रॉपरली देख के डालिएगा। और इसके बाद ये सारी फील्ड्स को क्लिक करने के बाद I agree करके सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिएगा। एक बात ध्यान से ज़रूर पढ़ लीजिएगा सारी इन्फॉर्मेशन, क्योंकि ये सारी इन्फॉर्मेशन आपकी क्लास टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए। कोई भी डिस्क्रिपेंसी बाद में आपका फॉर्म रिजेक्ट कर सकती है, तो बहुत ध्यान से भरिएगा इसको। जब आप I agree करेंगे तो आप आ जाएंगे सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट में, जो कि है यूनिवर्सिटी सेगमेंट। मैंने डिटेल वीडियो बनाया हुआ है हर फील्ड के लिए। अगर आप कॉमर्स फील्ड से हैं, अगर आप साइंस फील्ड से हैं, अगर आप ह्यूमैनिटीज़ फील्ड से हैं, तो क्या क्या ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं, ये सारे वीडियोस नीचे आपको लिंक में दिख रहे हैं। आप एक बार इन वीडियोस को देख लीजिए। जिस भी स्ट्रीम से हैं आप, तो आपके पास किन किन यूनिवर्सिटी और कौन कौन से कोर्सेज के ऑप्शंस हैं, वो सारा मैंने डिटेल्स में बात करी हुई है। इसके अलावा अगर आप किसी पर्टिकुलर कोर्स का भी जानना चाहते हैं तो वो वीडियो भी आपको मिल जाएगा। अगर आप बीकॉम करने में इंटरेस्टेड हैं, बीबीए करने में इंटरेस्टेड है, बीएससी करने में इंटरेस्टेड है, बीटेक करने में इंटरेस्टेड है, बीए करने में इंटरेस्टेड है, जर्नलिज्म में इंटरेस्टेड है, तो इन सभी के मैंने डिटेल वीडियोस बनाए हुए हैं बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ के और उनके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि ये पहले डिटेल वीडियोस आप ज़रूर देख लें। इसके अलावा जो मैंने पहले वेबसाइट ओपन करी थी exams dot N T A dot A C dot in, उस पर भी जाके यूनिवर्सिटीज टैब पे क्लिक करके आप पता कर सकते हैं कि कौन से यूनिवर्सिटी कौन सा कोर्स आपको प्रोवाइड कर रहा है। So do not be confuse here, ये क्योंकि ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सारी यूनिवर्सिटीज़ अब अपडेट हो गई हैं, जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ 44 सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़, खूब सारी स्टेट यूनिवर्सिटीज़, खूब सारे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ CUET का स्कोर लेने वाले हैं। तो लगभग डेढ़ सौ से पौने दो सौ यूनिवर्सिटीज़ लिस्टेड हैं, जिसमें आपके पास बहुत बहुत सारे ऑप्शंस हैं अपने पसंद के कोर्स और यूनिवर्सिटी को चूज करने के लिए। आइए देखते हैं कैसे करना है। सो, जो भी यूनिवर्सिटीज़ आप चाहते हैं उस यूनिवर्सिटी को ड्रॉप डाउन लिस्ट से आप सिलेक्ट करेंगे। So let's select our favourite university, University of Delhi from here. और यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का जो भी प्रोग्राम मैं डालना चाहती हूँ, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के उस प्रोग्राम को मैं यहाँ से सिलेक्ट करूँगी। सो सपोज मैं डालना चाह, let's say I want to do B S C in honours in anthropology, तो मैं ये प्रोग्राम को सिलेक्ट करके यहाँ से एक ऐड का बटन क्लिक करूँगी। तो आप देखेंगे जब आप ये प्रोसेस करते जाएंगे तो आपकी एक पूरी लिस्ट तैयार हो जाएगी उन सारे ही कोर्सेज और यूनिवर्सिटीज़ की जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको ये बता दूं कि ये फाइनल लिस्ट नहीं है, ये आपका एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट है यूनिवर्सिटीज़ के लिए, जिसके बेसिस पे आप सब्जेक्ट सिलेक्ट करेंगे। तो दिस इज़ नॉट एब्सोल्यूट, यानी ऐसा नहीं है कि आपने डाल दी है ये यूनिवर्सिटीज़ तो इन्हीं यूनिवर्सिटीज़ में आप आगे अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अगर आप कोई यूनिवर्सिटी मिस कर गए हैं तो आप बाद में ऐड नहीं कर सकते हैं। तो ये पिछली बार भी ऑप्शन दिया गया था और इस बार भी शायद आपको ये ऑप्शन मिले, लेकिन फिर भी एहतियात के तौर पे मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि मैक्सिमम कोर्सेज और मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ आप फिल करिए जो कि आपके सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को सूट करता हो, ताकि आपके पास चॉइस बनी रहे at the time of final admissions कि कौन सी यूनिवर्सिटी और कौन सा कोर्स आपको चूज करना है। अगेन, अगर आपको स्टेप पे कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप हमें नीचे दिए गए नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी टीम ऑफ काउंसलर्स आपकी ज़रूर हेल्प करेंगी और बहुत सारे नीचे रिलेटेड वीडियोस इसके बारे में देख सकते हैं। सो, फिलहाल मैंने अपनी पसंद के यूनिवर्सिटीज़ और अपने पसंद के कोर्सेज की यहाँ पे लिस्ट तैयार कर दी है। आप देखेंगे कि मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का बी कॉम प्रोग्राम भरा है, B com honours, B com honours मैंने बी बी ए यू से भरा है, बी बी कॉम भरा है मैंने बी बी ए यू से, बना बी एच यू से मैंने अगेन बी कॉम ऑनर्स भरा है, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटीज़ का मैंने फोर इयर्स बी कॉम प्रोग्राम भरा है और अभी आपके सामने यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का एंथ्रोपोलॉजी पढ़ा है। आप अपनी पसंद के जो भी कोर्सेज हैं आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं और I agree करके आप इसको नेक्स्ट पे ला सकते हैं। जब आप नेक्स्ट एंड सेव करेंगे तो आपके पास इस तरह की विंडो खुल के आएगी जहाँ पे आपको सब्जेक्ट पेपर सिलेक्शन करना है। आप याद रखिएगा कि सब्जेक्ट पेपर का जो सिलेक्शन है वो बेस्ड होगा आपके यूनिवर्सिटी और कोर्सेज पे। मैं पहले की वीडियोस में आपको समझा चुकी हूँ कि ये सब्जेक्ट सिलेक्शन कैसे करना है। तो आइए ब्रीफ में मैं हम फिर से देख लेते हैं कि कौन से वो सब्जेक्ट्स हैं जो मुझे यहाँ पे डालने हैं। तो इसके लिए मैं एक बार बैक करूँगी और यूनिवर्सिटी प्रोग्राम पे जाऊँगी और देखूँगी कि जो मेरी लिस्ट है उसमें क्या-क्या सब्जेक्ट मांगे गए हैं। तो सबसे पहले मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली भरा है, जिसमें बीकॉम प्रोग्राम के लिए any one from section one मांगा गया है, any three from section two मांगा गया है। और अगर मुझे तीन डोमेन नहीं देने हैं तो मैं कोई भी एक डोमेन सब्जेक्ट के साथ जनरल टेस्ट लिखकर भी बीकॉम के प्रोग्राम के लिए दिल्ली यूनिवर्सिटी में अप्लाई कर सकती हूँ। आइए दूसरे प्रोग्राम की सिलेक्शन लिस्ट देखें। तो बीकॉम ऑनर्स कहता है दिल्ली यूनिवर्सिटी का any one from section one. तो चलिए आइए मैं एक लैंग्वेज चूज कर लेती हूँ और इन माई केस मैं मैं इंग्लिश लिखना चाहूंगी। तो first subject for me will be English. उसके अलावा बीकॉम ऑनर्स के लिए मैथ्स, अकाउंट्स या बुक कीपिंग में से कोई भी एक सब्जेक्ट देना कंपलसरी है। So let's see, okay, let us choose, I am choosing for myself accountancy. तो मैं दूसरा सब्जेक्ट लेना चाहती हूँ अकाउंटेंसी और any two from section two. इसके अलावा कोई और दो सब्जेक्ट मुझे सेक्शन टू से लिखने हैं, यानी मुझे टोटल तीन डोमेन लिखने हैं अगर मैं बीकॉम ऑनर्स अप्लाई करना चाहती हूँ। तो मैं लैंग्वेज में इंग्लिश लिख रही हूँ, अकाउंट्स लिख रही हूँ, uh, मैं डोमेन में कंपलसरी डोमेन में, एंड दो और डोमेन मैं चूज करती हूँ। Let's say I am choosing business studies for myself and I am choosing maths for myself. तो अब मेरे तीन डोमेन सब्जेक्ट हो गए हैं, English, sorry accountancy, business studies और मैथमेटिक्स, और मेरा लैंग्वेज में मैंने चूज किया है इंग्लिश। तो ये uh, चारों सब्जेक्ट मेरे फर्स्ट कोर्स और सेकंड कोर्स को कंप्लीटली सेटिस्फाई कर रहे हैं। बीबीएयू का बीकॉम ऑनर्स और बीकॉम कहता है any one language and general test. यहाँ पे मैं अभी तक तीन डोमेन लिख रही हूँ, एक लैंग्वेज लिख रही हूँ और जनरल टेस्ट नहीं लिख रही हूँ। तो अगर मैं बीबीएयू में अप्लाई करना चाहती हूँ तो मुझे जनरल टेस्ट लिखना पड़ेगा। यानी अब मेरे पांच सब्जेक्ट बन चुके हैं, English, accounts, business studies, maths and general test. तो ये पांच सब्जेक्ट अगर मैं लिख रही हूँ तो मैं यहाँ तक कि अपनी लिस्ट को कंप्लीटली सेटिस्फाई कर रही हूँ, यानी मैं अप्लाई कर सकती हूँ दिल्ली यूनिवर्सिटी एंड बीबीएयू की बीकॉम ऑनर्स और बीकॉम प्रोग्राम में। आइए देखते हैं बीएचयू क्या कहता है। सब्जेक्ट टेस्ट अकाउंटेंसी जो कि मैं ऑलरेडी लिख रही हूँ एंड जनरल टेस्ट लिखना है हमें जो कि मैं ऑलरेडी लिख रही हूँ। यानी मेरे इन पांच सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन से मैं बीएचयू का भी प्रोग्राम को सेटिस्फाई कर पा रही हूँ। इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी कहती है फोर इयर्स बीकॉम के लिए कि इंग्लिश लैंग्वेज लिखनी है और जनरल टेस्ट। अगेन मैं ऑलरेडी इंग्लिश लैंग्वेज और जनरल टेस्ट लिख रही हूँ, यानी मैं इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के भी क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर पा रही हूँ। And so now we will come back to this this final step जहां अब हमें सब्जेक्ट भरना है। तो स्टूडेंट्स आपके पांच सब्जेक्ट ऑलरेडी रेडी हो चुके हैं। इसी तरह आपका भी जो परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन बन रहा हो यूनिवर्सिटीज़ और कोर्सेज का, उसमें आप सब्जेक्ट इसी तरह से चूज कर लीजिएगा before coming to this page. Now in my case मेरे पांच सब्जेक्ट रेडी हैं, तो आइए उन पांचों सब्जेक्ट को मैं फिल करती हूँ। तो मेरा पहला सब्जेक्ट था इंग्लिश, तो देखिए मैं सबसे पहले इंग्लिश एज अ लैंग्वेज डालूंगी और medium of test paper obviously English का इंग्लिश रहेगा। सेकंड सब्जेक्ट मैंने चूज किया था accountancy, maths and business studies, तो चलिए मैंने बिजनेस स्टडी डाल दिया। जिस भी मीडियम में आप पेपर देना चाहते हैं, हिंदी, इंग्लिश, पंजाबी, उर्दू, आप उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आइए मैं इंग्लिश सेलेक्ट कर रही हूँ, पर ये याद रखिएगा जो medium of writing a paper domain subject जो भी आप सिलेक्ट करेंगे वही सारे सब्जेक्ट्स में ही आपको लेना पड़ेगा। तो अगर आपने बिजनेस स्टडीज़ को इंग्लिश में लिखा है तो बाकी भी सब्जेक्ट्स आपको इंग्लिश में ही लिखने पड़ेंगे। तो आइए नेक्स्ट पेपर सब्जेक्ट मैं जो मैंने चूज किया था वो था अकाउंटेंसी, तो मैं नीचे देखूंगी और अकाउंटेंसी को यहाँ पे क्लिक करके मीडियम ऑफ सिलेक्शन इंग्लिश डालूंगी। अभी मैं आपको यहाँ करके दिखा देती हूँ। अगर मैं यहाँ पे मीडियम ऑफ सिलेक्शन हिंदी करती हूँ तो तुरंत मेरे पास एक पॉपअप विंडो आ जाएगी जिसमें आपको ये सिलेक्शन करने को नहीं मिलेगा। यानी जो जैसा कि मैंने कहा आपको लैंग्वेज सेम रखनी है, इसलिए मीडियम ऑफ पेपर इंग्लिश ही रहेगा। नेक्स्ट जो मैंने पेपर चूज किया था वो था मैथ्स, तो आइए मैथ्स को यहाँ mathematics and applied mathematics, medium of paper will be English. आपका हिंदी है तो आप हिंदी डाल सकते हैं। और लास्ट मैंने जो सिलेक्शन किया था वो था जनरल टेस्ट, तो जनरल टेस्ट क्योंकि मेरे कुछ कोर्सेज में कंपलसरी था, again paper of selection will be English. तो केवल पांच सब्जेक्ट्स डालकर ही मैं, मैं जितने भी कोर्सेज में अप्लाई करना चाहती थी मैं कर सकती हूँ। अगर आपके केस में ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चार बन रहा है तो आप चार लिखिए, अगर आपके केस में ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन तीन बन रहा है तो आप तीन लिखिए, और अगर आपका ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सिक्स बन रहा है तो आप छहों को सिलेक्ट करके अगेन I agree का बटन दबाकर इसे सेव और नेक्स्ट कर दीजिए। जब आप ये करेंगे तो आप नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाएंगे which is the last and the final step of your form, and this step is going to be your center selection. जिस भी आप शहर से इस एग्जाम के लिए अपीयर करना चाहते हैं आपको चार अपनी चॉइसेस देनी होगी। तो पहला सेंटर आप सिलेक्ट करिए, जो भी पहला सेंटर है उत्तर प्रदेश जहाँ पे आप रहते हैं, आपको बाय डिफ़ॉल्ट केवल वही स्टेट मिलेगा। तो मैंने अपने स्टेट में यूपी डाला था, इसलिए यूपी के ही जितने भी ऑप्शंस हैं मेरे पास आ रहे हैं। आप जो भी सिटी सिलेक्ट करना चाहें आप अपने पसंद की वो सिटी सिलेक्ट कर सकते हैं जहाँ पे भी आप इजीली एग्जाम जाके लिख पाएँ। तो चलिए मैंने ये पांच सिटीज़, चार सिटीज़ सिलेक्ट कर ली हैं।
और अब जब आपने ये स्टेप कर लिया है, again you will click on I agree से। जब आप ये कर लेंगे तो मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि आपको अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करनी है। आप अपनी चूज करके फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड कर देंगे और सेव करके नेक्स्ट विंडो पे आ जाएंगे। सो ऑल राइट स्टूडेंट्स, जब आप अपने फॉर्म का फाइनल सबमिशन कर लेंगे और पे नाउ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह की विंडो आपके पास खुल के आएगी, जहां पे प्री कैलकुलेटेड होगा कि आपको कितना अमाउंट पे करना है depending upon your category and number of subjects that you have selected. तो मेरे केस में ये ऑलरेडी बन के आ रहा है और जब मैं इसे पे नाउ करूंगी तो मेरे पास फोर बैंक्स के ऑप्शंस आएंगे। मैं जिस भी बैंक का ऑप्शन चाहूँ उसे चूज कर सकती हूँ, जिस भी बैंक के साथ मैं बैंकिंग करती हूँ वो ऑप्शन मैं ले सकती हूँ। So any bank you can choose. I am choosing a bank here और जब मैं यहाँ पे क्लिक करूंगी अगेन मेरे पास तीन ऑप्शन आएंगे। पहला ऑप्शन होगा नेट बैंकिंग का, दूसरा ऑप्शन होगा कार्ड सिलेक्शन का, तो मैं डेबिट और क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकती हूँ, और तीसरा ऑप्शन है यूपीआई का। तो जो भी ऑप्शन आप चूज करना चाहते हैं आप उसे चूज करके इस पेमेंट को कंप्लीट कर सकते हैं। Once you have completed the payment, इसका एक कंफर्मेशन ईमेल आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे आ जाएगा। That means now you are registered officially to appear for CUET 2024 examination. Students, ये बात ज़रूर ध्यान रखिएगा कि इस फॉर्म में कई ऐसी चीज़ें हैं जो आप मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। उसमें आपका नाम, आपके पर्सनल डिटेल्स, आपके फोटोग्राफ और uploaded documents are the most important things जिनको आप चेंज विंडो में भी चेंज नहीं कर पाएंगे। चेंज विंडो ओपन होगी 28 मार्च को फॉर जस्ट 24 आवर्स, यानी 29 मार्च तक का ही आपके पास टाइम होगा चेंजेस करने के लिए। तो इस फॉर्म में जो चेंजेस आपको अलाउड होंगे वो केवल अलाउड होंगे यूनिवर्सिटी सिलेक्शन, सब्जेक्ट सिलेक्शन और कुछ पर्सनल डिटेल्स के लिए जो कि आप कर पाएंगे। तो ये कोशिश करिए ये फॉर्म आप फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सही भरें। अगर कोई भी और जानकारी चाहिए, कोई भी इंफॉर्मेशन में आपको कंफ्यूजन है, तो आप हमारे लिस्टेड नंबर्स पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं या कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं इस वीडियो पे, and we will definitely reach out to you. अगर अभी तक आपने तैयारी शुरू नहीं करी है CUET 2024 UG entrance exam की, तो हमारे पास बहुत सारे ऑनलाइन और ऑफलाइन कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। हमारे पास फैंटास्टिक मेंटर्स हैं, टेस्ट सीरीज है, बुक्स हैं जो आपको मदद करेगी इस एग्जाम को सक्सेसफुली क्लियर करने में। So reach out to us and whatever queries you have, we will be happy to solve.